हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Shubh online classes में। और इस वीडियो में हम कवर करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर जो कि इकोनॉमिक्स से है, और इसमें हम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड के बारे में बात करेंगे और इससे रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जो आपके आने वाले UP TGT और UP PGT COMMERCE, इसके अलावा हरियाणा टेट कॉमर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये एमसीक्यू। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है मांग की लोच। ऑप्शन ए कीमत का आनुपातिक परिवर्तन डिवाइडेड बाई मांग का आनुपातिक परिवर्तन। ऑप्शन नंबर बी है मांग का आनुपातिक परिवर्तन डिवाइडेड बाई कीमत का आनुपातिक परिवर्तन। ऑप्शन नंबर सी है कीमत का परिवर्तन डिवाइडेड बाई मांग का परिवर्तन। ऑप्शन नंबर डी है मांग का परिवर्तन डिवाइडेड बाई कीमत का परिवर्तन। तो जो इसका राइट ऑप्शन होगा यानी मांग की लोच, ये है ऑप्शन नंबर बी, जिसका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी यानी मांग का आनुपातिक परिवर्तन डिवाइडेड बाई कीमत का आनुपातिक परिवर्तन। क्वेश्चन नंबर टू है जब वस्तु के मूल्य में परिवर्तन नहीं होने पर भी मांग में बहुत अधिक कमी अथवा वृद्धि संभव होती है तब वस्तु की मांग क्या होती है? ऑप्शन ए पूर्णतया लोचदार कही जाती है, ऑप्शन नंबर बी अत्यधिक लोचदार कही जाती है, ऑप्शन नंबर सी है पूर्णतया बेलोचदार कही जाती है, या ऑप्शन नंबर डी बेलोचदार कही जाती है। इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी पूर्णतया लोचदार कही जाती है। क्वेश्चन नंबर थ्री है यदि किसी वस्तु के मूल्य में बीस प्रतिशत की कमी होती है किंतु उसकी मांग में चालीस प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है तो ऐसी वस्तु की मांग ऑप्शन ए पूर्णतया बेलोचदार कही जाएगी, ऑप्शन नंबर बी अत्यधिक लोचदार कही जाएगी, ऑप्शन नंबर सी पूर्णतया लोचदार कही जाएगी और ऑप्शन नंबर डी है इकाई के बराबर लोचदार कही जाएगी। इसका जो सही ऑप्शन होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी अत्यधिक लोचदार कही जाएगी। क्वेश्चन नंबर फोर है जब किसी वस्तु की मांग में आनुपातिक परिवर्तन यानी प्रोपोर्शनेट चेंज कीमत के आनुपातिक परिवर्तन से अधिक होता है तो ऐसी दशा को ऑप्शन नंबर ए है लोचदार मांग कहते हैं, ऑप्शन नंबर बी पूर्णतया लोचदार मांग कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी अत्यधिक लोचदार मांग कहते हैं और ऑप्शन नंबर डी है पूर्णतया बेलोचदार मांग कहते हैं। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी अत्यधिक लोचदार मांग कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है जब किसी वस्तु की मांग में परिवर्तन ठीक उसी अनुपात में होता है जिस अनुपात में उसकी कीमत में परिवर्तन होता है तब ऐसी मांग वस्तु की मांग को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए पूर्णतया बेलोचदार मांग कहते हैं, ऑप्शन बी है अत्यधिक लोचदार मांग कहते हैं, ऑप्शन सी है पूर्णतया लोचदार मांग कहते हैं और ऑप्शन डी है इकाई के बराबर लोचदार मांग कहते हैं।
इसका सही ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी इकाई के बराबर लोचदार मांग कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, जब किसी वस्तु की मांग में आनुपातिक परिवर्तन उस वस्तु की कीमत के आनुपातिक परिवर्तन से कम होता है तो ऐसी दशा को क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए है पूर्णतया बेलोचदार मांग कहते हैं, ऑप्शन नंबर बी है बेलोचदार मांग कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी है लोचदार मांग कहते हैं और ऑप्शन नंबर डी है अत्यधिक लोचदार मांग कहते हैं। राइट ऑप्शन इस क्वेश्चन के लिए है ऑप्शन नंबर बी, यानी बेलोचदार मांग कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, जब किसी वस्तु की कीमत में कमी होने पर कुल व्यय की मात्रा बढ़ती है या कीमत में वृद्धि होने से कुल व्यय की मात्रा घटती है तो ऐसी वस्तु की मांग की लोच को क्या कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए है इकाई से अधिक लोचदार कहते हैं, ऑप्शन नंबर बी है इकाई से कम लोचदार कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी है पूर्णतया लोचदार मांग कहते हैं और ऑप्शन नंबर डी है इकाई से अप्रभावित लोचदार मांग कहते हैं। राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, इकाई से अधिक लोचदार कहते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, जब किसी वस्तु के मूल्य में परिवर्तन, कमी या वृद्धि होने पर कुल व्यय की मात्रा यथा स्थिर रहती है तब मांग की लोच क्या कही जाती है? ऑप्शन नंबर ए है इकाई से अधिक कही जाती है, ऑप्शन नंबर बी है इकाई से कम कही जाती है, ऑप्शन नंबर सी है इकाई के बराबर कही जाती है या ऑप्शन नंबर डी है इकाई से बहुत अधिक कही जाती है। सही ऑप्शन होगा इसका ऑप्शन नंबर सी, यानी इकाई के बराबर कही जाती है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, यदि किसी यदि वस्तु ऐसी है कि इसके प्रयोग को भविष्य के लिए स्थगित किया जा सके तो उसकी मांग को, मांग की जो लोच होगी वो क्या होगी? ऑप्शन ए है अधिक लोचदार होगी, ऑप्शन नंबर बी है अधिक बेलोचदार होगी, ऑप्शन नंबर सी है अत्यधिक बेलोचदार होगी और ऑप्शन नंबर डी है सिर्फ बेलोचदार होगी। राइट ऑप्शन होगा इसके लिए ऑप्शन नंबर ए, यानी अधिक लोचदार होगी। क्वेश्चन नंबर टेन है, प्रायः वस्तु, प्रायः आवश्यकता की वस्तुओं तथा रस्मी वस्तुओं की, रस्मी आवश्यकता की जो वस्तुएं होती हैं जिनको हम कहते हैं कन्वेंशनल एसेसरीज की मांग की लोच क्या होती है? ऑप्शन ए बेलोचदार होती है, ऑप्शन बी लोचदार होती है, ऑप्शन सी अत्यधिक लोचदार होती है और ऑप्शन डी है पूर्णतया बेलोचदार होती है। राइट ऑप्शन इसका है ऑप्शन नंबर ए, यानी लोचदार होती है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, निम्न निम्नलिखित रेखा चित्र से, यानी निम्नलिखित जो रेखा चित्र बना हुआ है इसमें मांग वक्र पर मांग की लोच क्या होगी? तो ये चित्र आप देख लीजिए। ऑप्शन नंबर ए है पूर्णतया बेलोचदार होगी, ऑप्शन नंबर बी है पूर्णतया लोचदार होगी और ऑप्शन नंबर सी है अधिक लोचदार होगी, ऑप्शन नंबर डी है इकाई के बराबर लोच होगी। तो राइट ऑप्शन इसके लिए क्या है? ऑप्शन नंबर बी है, यानी पूर्णतया क्या है? लोचदार है, ऑप्शन नंबर बी।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? ऑप्शन ए, जिन वस्तुओं का उपभोग कुछ समय के लिए टाला जा सकता है उनकी मांग बेलोचदार होती है। ऑप्शन नंबर बी है, जिन वस्तुओं के बदले में अन्य वस्तुएं उपभोग उपयोग की जा सकती हैं उनकी मांग बेलोचदार होती है। ऑप्शन नंबर सी है, विलासिता की वस्तुओं की मांग अधिक लोचदार होती है। और ऑप्शन नंबर डी है, उपर्युक्त में से कोई नहीं। राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, यानी विलासिता की वस्तुओं की मांग अधिक लोचदार होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, मांग की आड़ी लोच का सूत्र क्या है? ऑप्शन नंबर ए है, मांग की मात्रा में परिवर्तन यानी प्रतिशत परिवर्तन डिवाइडेड बाई वस्तु की कीमत में प्रतिशत परिवर्तन। क्वेश्चन ऑप्शन नंबर बी है, मांग की मात्रा में प्रतिशत परिवर्तन डिवाइडेड बाई उपभोक्ता की आय में परिवर्तन। ऑप्शन नंबर सी है, एक्स वस्तु की मांग में आनुपातिक परिवर्तन डिवाइडेड बाई वाई वस्तु की कीमत में आनुपातिक परिवर्तन। ऑप्शन नंबर डी है, एक्स की कीमत में प्रतिशत परिवर्तन डिवाइडेड बाई वाई की मांग में प्रतिशत परिवर्तन। राइट ऑप्शन इसके लिए है option number C. Option number C है एक्स यानी वस्तु की मांग में आनुपातिक परिवर्तन डिवाइडेड बाई वाई वस्तु की कीमत में आनुपातिक परिवर्तन। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, मांग की लोच की सीमाएं कौन सी हैं? ऑप्शन ए एक से लेके अनंत तक हैं, या ऑप्शन नंबर बी जीरो से लेके अनंत तक है यानी इनफाइनाइट है। ऑप्शन नंबर सी है माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट है। ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन क्या होगा इसका? ऑप्शन नंबर बी यानी जीरो से लेके इनफाइनाइट तक होती हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, मांग की लोच। ऑप्शन नंबर ए एक गुणात्मक कथन है, ऑप्शन नंबर बी परिमाणात्मक कथन है, ऑप्शन नंबर सी गुणात्मक एवं परिमाणात्मक दोनों है, ऑप्शन डी ना गुणात्मक है और ना ही परिमाणात्मक है। तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा? इसका ऑप्शन नंबर बी है यानी परिमाणात्मक कथन है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, आयताकार अतिपरवलय यानी रेक्टेंगल हाइपरबोला के संदर्भ में मांग की कीमत लोच सदैव क्या होती है? ऑप्शन ए इकाई से कम होती है, ऑप्शन बी इकाई से अधिक होती है, ऑप्शन सी इकाई के बराबर होती है, या ऑप्शन नंबर डी शून्य होती है। तो राइट ऑप्शन क्या होगा इसका? इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी इकाई के बराबर होती है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, एक मांग वक्र के विभिन्न बिंदुओं पर मांग की लोच क्या होती है? ऑप्शन ए समान होती है, ऑप्शन बी भिन्न भिन्न होती है, ऑप्शन सी क्या होगी यह उसके ढाल पर निर्भर करता है, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन क्या है इसका? ऑप्शन नंबर बी यानी भिन्न भिन्न होती है।
क्वेश्चन नंबर 18 है, आवश्यक वस्तुओं के लिए मांग की लोच क्या होती है? ऑप्शन ए बेलोच होती है, ऑप्शन बी अत्यधिक लोचदार होती है, ऑप्शन नंबर सी है साधारण लोचदार होती है और ऑप्शन डी क्या है, अनंत होती है। तो राइट ऑप्शन क्या है इसका? ऑप्शन नंबर ए यानी बेलोच होती है। क्वेश्चन नंबर 19 है, नमक के लिए आय लोच क्या होगी? ऑप्शन ए इकाई के बराबर होगी, ऑप्शन बी शून्य के बराबर होगी, ऑप्शन नंबर सी है इकाई से अधिक होगी और ऑप्शन नंबर डी है इकाई से कम होगी। तो राइट ऑप्शन क्या होगा इसका? ऑप्शन नंबर बी यानी शून्य के बराबर होगी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो कि आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, निम्न कोट की वस्तुओं जिनको हम इंफीरियर गुड कहते हैं में आय लोच क्या होती है? ऑप्शन ए धनात्मक होती है, ऑप्शन बी ऋणात्मक होती है, ऑप्शन सी उपर्युक्त दोनों कथन सत्य हैं या ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त दोनों कथन असत्य हैं। तो राइट ऑप्शन क्या है, होगा इसका? ऑप्शन नंबर बी जो कि ऋणात्मक होती है, यानी निम्न जो इंफीरियर गुड होती है उसमें आय लोच ऋणात्मक होती है। तो ये क्वेश्चन आज का जो मेरा वीडियो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले UP TGT, PGT COMMERCE और HTET के लिए। अगर आप यहाँ से मैं आपको ज़रूर कहना चाहूँगा कि एक या दो क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंट मिलेंगे, क्योंकि हर एग्ज़ाम में ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, साथ ही वीडियो को लाइक भी करना ना भूलिएगा। Thanks for watching my video.